हमारा जीवन किस हद तक हमारे पुराने कर्मों का नतीज़ा है? जिस नाइनसाफी और अन्याए का हमें अपनी जिंदगी में सामना करना पड़ता है, क्या वो हमारे पुराने कर्मों का नतीज़ा है? अगर हां, तो क्या हम इन अन्याएं को स्विकार करें और ये सोच कर खुद को दिलासा दें कि चलो ठीक है, करम गट रहे हैं बले ही ऐसा लगे कि इससे हमारे जीवन को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है समान था, अब आप इतनी बड़ी हो गई हैं कि समझ जाएं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप ओल्ड हैं मैंने का आप इतनी बड़ी हैं क्या आप अब भी उमीद करती हैं कि ये दुनिया आपके साथ इंसाफ करेगी इसलिए तो मैं ये सवाल फूच रही है क्या मैं इसका दोश अपने पुराने कर्मों को दे सकती हूँ मैं चाहती हूँ कि दुनिया मेरे साथ अच्छे से रहे, ये स्कूल की बच्ची वाला सवाल है अब तक आपको ये समझ जाना चाहिए कि दुनिया इंसाफ नहीं करती है, ये आपके साथ इंसाफ नहीं करेगी लेकिन अगर आप अपने अंदर गहराई में जहाकें और जीवन का स्वाद चक लें, अपने विचार और भावनाओं का स्वाद नहीं, उस जीवन का स्वाद जवाब हैं, तब आप देखेंगी कि ये जीवन सिर्फ इंसाफ करने वाला नहीं, बल्कि ये शानदार है तो आपको इंसाफ करने वाला जीवन चाहिए ये शानदार जीवन, आपको ये फैसला करना होगा मैंने ये देखा है कि material ego से भी ज्यादा, आजकल अचानक ये बहुत ये ego है लगोन है, आपका दोस्त है क्या? ये मेरे चारो तरफ है, और मेरी इंडस्ट्री में तो इसका भरमार लगा पड़ा है तो मैंने देखा है कि आजकल material ego के अलावा, spiritual ego भी फैला हुआ है मैं ऐसे लोगों से मिली हूँ, जो अध्यात्मिक मार्क पर है आप नहीं सद्गुरू जो खुद को अध्यात्मिक मार्क पर नचलने वाले लोगों से उचा मानते हैं आप ऐसे लोगों को क्या सला देंगे ताकि वो इस नई spiritual ego का शिकार ना बन जाएं हम लोग पहले इस ego नाम के आदमी को समझते हैं, ठीक है? अगर आप मुझे दिखा दें कि ये कहा हैं, तो मैं इसे अभी ठीक करते हैं काश मुझे पता होता ये कहा है, ये एक दम से आ जाता है तो आपको नहीं पता कि ये कहा है बात बस इतनी सी है देखे, कुछ विशेश पलों में, एक इनसान के रूप में, एक महिला के रूप में, आप एक सुन्दर इनसान होती हैं मेरा मतलब है एक बहुत बढ़िया इनसान माफ कीजेगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बस कभी-कभी सुन्दर दिखती हैं पर कभी-कभी आप बहुत बढ़िया होती हैं ठीक है? कुछ विशेश पलों में, शायद आप बुरी होती हैं हो सकता है? तो जब भी आप बुरी होती हैं, आप कहती हैं, ये मेरी एगो है आप ये क्यों नहीं कहती हैं? ये मैं हूँ, मैं कभी-कभी बहुत बढ़िया होती हूँ, कभी-कभी बुरी होती हूँ अगर आप इस पर गौर करें, तो बुराईयां खुद बाखुद कम हो जाएंगी लेकिन अगर आप कहें, कि जब भी आप बुरी होती हैं, ये Mr. Ego ऐसा करता है और आपको पता भी नहीं है कि वो कहाँ है, न आपके पास उसका पता है, नहीं आपके पास उसका फोन नमबर है तो इस बंदे को कैसे ठीक किया जाए? तो यही सबके जीवन में चल रहा है क्योंकि ये है आध्यात्मिक हुए बिना अनाप शनाब आध्यात्मिक बकवासी हर जगा मौझूद है खासकर भारत में क्योंकि हमारे पास क्या है पता है ना 15,000 सालों का आध्यात्मिक इतिहास इसलिए हमको सारे शब्द आते हैं हमें पता है, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, फलाना धिमका, एहंकार, हम सब कुछ जानते हैं. पर सिर्फ शब्द, सिर्फ शब्द, नोटेड. तो हम लोग यूँ ही, बस शब्दों को उच्छाल कर, पश्चिम वालों को थोड़ा बहुत कन्फियूस तो करी सकते हैं. क्योंकि अगर आप इधर आए, तो मुक्ति, शक्ति, ये वाला, वो वाला, वो क्या, क्या नहीं कह देंगे. मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूँ, जिन्होंने जाकर पश्चिम में आध्यात्मे केंद्र स्थापित कर दिया हैं, खासकर अमेरिका में, क्योंकि उनको बस एक मंत्र आता है, बस एक मंत्र, असब तुम्हा सद्गम है, इसी से वो पूरा केंद्र चला रहे हैं. और स्त्रोत उतने हैं नहीं. इसके चलते, लोग यहां-वहां ऐसी चीज़े बना रहे हैं. ऐसा हुआ, you know, कुछ साल पहले, 15-16 साल पहले की बात है, और तब मैं अमेरिका में था. तब हमारे ओफिस में किसी ने मुझसे कहा, सद्गुरू आपको पता है कि हर रोज, एक लाख लोग गूगल पर आध्यात्मिक्ता शब टाइप कर रहे हैं. मैंने का, ऐसा क्या, ये टाइप कीज़े, देखते हैं क्या आता है. क्या वहाँ हमारी कोई तस्वीर भी है या नहीं? उन्होंने आध्यात्मिक तशब टाइप किया, पहली चीज़ जो निकल कर आई, वो थी मेक्सिको का एक स्पा. आप आँ गई हैं. और अगली चीज़ जो निकल कर आई, वो थी उत्तरी कैलिफॉर्णिया में एक कॉल गर्ण. उसने वो सारे SEO सीख रखें. हर चीज़ के लिए वो आध्यात्मिक, आध्यात्मिक आध्यात्मिक लिखती है. उसने 108 बार वेबसाइट पर आध्यात्मिकता शब्द डाला हुआ था. अप आध्यात्मिकता लिखिये, नंबर दो पर वो आईगी. मुझे लगा ये शर्मणाक बात है. हजारों सालों से कोई भी आध्यात्मिक्ता की बात हो तो लोगों ने पूर्व की और देखाया, पूर्व यानी भारत, इसका यही मतलब था तो मैंने कहा हमें कुछ शुरू करना चाहिए कोई आध्यात्मिक्ता खोजनी है तो उनको भारत की और देखना होगा क्योंकि ये एक ऐसी संस्कृति है जिसने इस पर सबसे ज़ादा समय लगाया है मानव चेतना और इनसानी मशीन के मेकेनिक्स की खोज में सबसे ज़ादा समय लगाया है कि ये सतह पर और आंतरिक स्तर पर कैसे काम करता है ये काम कैसे करता है हम इसके लिए क्या कर सकते हैं इस सब की खोजबीन की गई है ये मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि मैं भारत से हूँ दुनिया को करीब से देखने के बाद ये कह रहा हूँ कि आध्यात्म को कहीं और इस तरह से नहीं देखा गया है तो मैंने कहा कि हमें एक आध्यात्मिक गेटवे बनाना चाहिए, भारत यानि एक आध्यात्मिक द्वार, मुझे आपको बताना चाहिए लगभग 15 साल पहले तक मैं भारत में किसी भी गरू से नहीं मिला था मैं बस योही नहीं मिला, मैं बस अपना काम करने में बजी था मैंने कभी नहीं सोचा कि मुझे जाकर किसी से मिलना पड़ेगा, मैं कभी किसी दूसरे आश्रम में भी नहीं गया और फिर मैंने सोचा ठीक है, मैं एक कोशिश करता हूँ फिर मैंने कुछ फोन कॉल किये, उन सब ने मेरा फोन अच्छे से रिसीव किया और फिर मैं कुछ लोगों के पास जाने लगा और जुड़ने लगा, 125 गुरुवों के साथ हमारी एक मीटिंग हुई, हमने ये नियम बनाया कि कोई भी अपनी फिलोसोफी की बात नहीं करेगा, आप अपनी फिलोसोफी रखे, ये बस एक मीटिंग है, ये मीटिंग सिर्फ अपने आश्रम या अपने योग केंद्र या आपका जो कुछ भी है, उसको बहतर बनाने के लिए है, हम आपको मैनेजमेंट सिखाएंगे, हम आपको ब्रैंडिंग सिखाएंगे, हम आपको सिख पहाएंगे कि अंतराष्ट्रिय समधायों के सामने खुद को प्रस्तुत कैसे करना है, आपकी फिलोसिफी आप हमारी मत चुईए, हम आपकी नहीं चुईएंगे, आप अपना काम करते रहिए, क्योंकि यही संस्कृती की खुबसूर्ती है, कि यह सैकडों रूपों में, हजा कि अगर मैं हवाई एड़े या गॉल्फ कॉर्स में जाऊं, तो मुझे बहतर लोग मिलते हैं, इन तताकते ताध्यात्मे केंद्रों की तुल्ला में, क्योंकि यह अनाप शनाप चीज़ें उसे भरे हैं, कोई दिल नहीं है, नो कोई गहराई है, ना गहनता है, बस एक-एक मंत्र है, एक-एक बकवास है, एक फिलोसफी है, जो उन्होंने कहीं से पढ़ लिये, यह ऐसे ही चल रहा है, इसे बदलने की जरूरत है, तो लोगों में यह गहराई लाने के लिए, जैसे जैसे लोग मेरे करीब आते जाते हैं, मैं उनके साथ जादा से जादा से जादा कह रही है, मैं ऐसे आध्यात्मिक हवा कहता हूँ, जैसे ही उन्हें आध्यात्मिक हवा मिलती है, वो हवा के बुलबुले उनके सिर में घुश जाते हैं, अचानक वो अजीब हो जाते हैं, वो ऐसी बातें करने लगते हैं, जिनका वजूद नहीं है, वो ऐसी बकवास बोल को ये समझाना है कि आप क्या कह रहे हैं नहीं अगर मैं कुछ ऐसा कहूँ जो आपकी समझ में ना आए तो मैं बड़ा हो जाऊंगा और आप छोटे ये एक कच्रा है ये बहुत ज़ादा समय से चलता आ रहा है तो दुर्भाक ये से पूरी आध्यात्मिक्ता के लिए ये बुरा समय चल रहा है लेकिन धीरे धीरे चीज़ें बदल रही है क्योंकि लोगों की जानने की इच्छा बढ़ रही है मुझे आपको ये बताना चाहिए कि 40 साल पहले जब मैंने पहली बार योग कारिक्रमों की शुरुवात की थी कई अलग-अलग रूपों में Inner Engineering कारिक्रम तब 85 प्रतिशत लोग सिर्फ Health की Problems के लिए कारिक्रम में आते थे केवल 12-15 प्रतिशत लोग ही कुछ जानने के लिए आते थे आज 90 प्रतिशत से जादा लोग इसलिए आते हैं क्योंकि वो कुछ जानना चाहते हैं कुछ अनभव करना चाहते हैं केवल 8-10 प्रतिशत केवल 8-10 प्रतिशत ही सेहत से जुड़े इशूस के लिए आ रहे हैं जोकि इंसानी चेतना में एक बहुत महत्वून बदलाव है अब अगर इस इगो वाली बात की बात करें तो ये एक चीज है जिसे हमें ठीक कर लेना चाहिए देखिए आपके अंदर सिर्फ एक इंसान है या दो मुझे लगता है एक आपको लगता है एक मैं एक ही कहूंगी एक इसका मतलब है आप एक इंडिविज्वल है इंडिविज्वल शब्द यानी इंडिविज्वल शब्द इंडिविज्वल से आया है यानी जिसके और टुकडे नहीं किये जा सकते यह अच्छा है कि आप एक व्यक्ति हैं कि आप इंडिविज्वल हैं अगर आप दो हैं, तो आप या तो स्किजोफ्रेनिक हैं, या आप किसी के वश में हैं या तो मनोचिकित्सक या उज़ा को आना पड़ेगा तो ये बहुत महत्वपून है कि हर को इसे समझ ले आप आत्मा, परमात्मा, हेंकार ये वो चीजों के बारे में मत बात कीज़े आप इंडिविजुल हैं, एक व्यक्ति हैं, आप किस तरह के हैं? क्या आप एक बहुत बढ़िया व्यक्ति हैं या एक बुरे व्यक्ति? बस इसे एक चीज को फिक्स कर दीजे क्यांवेट या वक्ति हैं, या एक बहुत के व्यक्ति हैं, आप एक भी तरह को बहुत रावत के मत बहुत कीज़े